दोस्तों आज बात करेंगे सैंसुई ने अपने स्मार्ट टीवी लौंच किये हैं अब सैंसुई का नाम आप सुनते हैं तो थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है बट थोड़ा सा भरोसा भी आता है कि या जपनीज कंपनी है तो इसका स्मार्ट टीवी बैस्ट होगा बट क्या उसने जो स्मार्ट टीवी लौंच किये हैं वो लेने चाहिए तो दोस्तों मैं हूँ सचिंगिल नमस्कार दी तो दोस्तों अगर आज से 15 साल या 20 साल पहले की बात करें तो सैंसुई एक अच्छा ब्रेंड माना जाता था खासकर इंडिया में खासकर जपनीज कंपनी थी तो सैंसुई के प्रोड़क्ट लोक ले लेते थे बट अब जो है वो दुबारे से रिएंटर करा है इंडिया में और उसने कुछ प्रोड़क्ट लोंच किये हैं जिनके बारे में हम बात करें ना करें यह समझ में नहीं आता क्यों क्योंकि उन्होंने जो प्रोड़क्ट लोंच किये हैं उस प्रोड़क्ट में इतनी खास च इंच तक और उसमें 32 वाले टीवी जो है अगर उनमें बात करें तो वो तो normal SD TV है full SD TV है अब बात करते हैं 43, 50, 55 इंच वाले टीवी तो उसमें आपको HDR 10 मिल जाएगा 4K TV है बट उसमें आपको Dolby Vision नहीं मिलेगा ऐसे कमाल बहुत सारे sound output बहुत सारे TV में बहुत जादा है और उसमें Dolby Atmos भी मिल रहा है और TV में Dolby Vision जैसे फीचर्स तक मिल रहे है बट इस TV में वो खास कुछ भी ऐसा नहीं है बट इसकी जो एक USB बताई गई है कमपनी की तरब से वो Android 10 इसमें दिया गया है चुकि एक अच्छी चीज़ है latest Android होना कमाल की जीज़ा बट एक Android के वरो से हम एक smart TV को बिलकुल नहीं खरी सकते हैं तो इस smart TV में कुछ ऐसा नहीं है और अगर बात करें इसमें जो connectivity features हैं वो लगबग लगबग सब सेम नहीं है मतलब Wi-Fi है बट Wi-Fi single band है Bluetooth इसमें दिया गया है आपको SDY port मिल जाएंगी औक सब कुछ connectivity के लियास से देखे तो सही है बट दोस्तों क्या यह लेना चाहिए अगर price की बात करें तो 32 इंच वाला जो variant है 16,500 रुपए के करीब में वो start किया गया है अगर दूसरे बैंड की बात करें तो वहाँ पर sound output भी जाद है उसमें आपको picture engine भी मिल जाएगा वो बहुत सारी चीजे मिल जाएंगी और उनका price इससे भी कम है और अगर बात करते हैं 4K level वाले TV के 55 इंच का बात करें तो 70,000 रुपीज का price रखा है 70,000 रुपीज वो भी normal TV के लिए जबकि QLED TV भी मिल रहा है वो भी 55 इंच में मिल जाता है तो आपने इतना ज्यादा price क्या सोच के रखा है मुझे नहीं समझ में आता है बट ये जो TV है बिलकुल भी नहीं लेने लायक है फिर भी उसके बाद भी कुछ लोग interested हों तो description में link है आप चाहें तो ले सकते हैं बट इस price पे तो खास कर नहीं लिया जा सकता है इससे हाँ price में इससे better features मिल रहे हैं तो इस TV को consider करना एक बेफकुफी होगी Sensui जब पहले थी तो service center भी बहुत जाते थे बट Sensui अब नहीं है बट service भी इतनी अच्छी नहीं है तो आप कहीं लेके फस ना जाए बट एक ये option था अगर सबोज हमारे पास TV होता और इसको देख सकते और साइद इसकी picture quality या कुछ इसमें समझ आता तो कुछ कह भी सकते थे बट जो overall specification on paper बिलकुल भी ये टीवी खरीदने लायक नहीं है तो दोस्तो मुझे आप कमेंट में लिखके बताएए क्या सोचते हैं आप इन Sensui वाले टीवी के बारे में और दोस्तो वीडियो पसंद आई तो लाइक करना शेर करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत बोलना और आज की वीडियो के लिए इतना ही थैंक्यू शो मच बंदे बातरम